अपना चैप्टर नंबर फॉर्थ स्टार्ट करने वाले हैं जिस चैप्टर का नाम है हमारा linear equations in two variable स्टार्ट करने से पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा वो सबसे पहले जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को दबाए ताकि जो भी मैं वीडियो अप्लोड करूँ वो आप तक पहुंच सके गाइस देखो ये हमने चैप्टर का नाम है हमारा linear equations in two variable अब इसके नाम से ही हमारे को बहुत सारी चीज़े मिल रही है सबसे पहले हमारे को क्या चीज़ देखने को मिली कि linear linear का मतलब क्या होता है single यानि के one linear का मतलब क्या होता है one इसका मतलब ये one है ना कही ना कही तो role play करने वाला है equation बनने वाली है हमारी चैप्टर के अंदर और variables जो होते है variable क्या होता है कोई भी variable हम alphabet की form में दे सकते हैं x y z a b c कुछ भी दे सकते है it means variable के नाम से ही पता चलता है जो vary करे जिसकी value fix ना हो यानिकर इस x की value कुछ भी हो सकती है इस y की value कुछ भी हो सकती है और कितने variables इस type के use होंगे इसके अंदर do variable use होने वाले हैं so हमारे को इस चैप्टर के नाम से कुछ-कुछ idea लग गया कि हमारे को इस тепटर में equations की study करनी है और उस equation के अंदर दो variable होंगे हमारे और दो variable होंगे ना दोनों के पास single यह single होती है ना power होती है linear का मतलब पावर यानि कि उन variables की जो power होगी ना वो क्या होगी single होगी यानि कि वो square में नी होगे cube में नी होगे वो single होगे single unit होगी variable की सो बेसिकली जो हमारे linear equation in two variables होते हैं इसकी जो हमारी general form आती है देखो क्या आती है हमारी general form general form हो गई हमारी ax plus by plus c is equal to 0 यह हमारी क्या हो गई इसमें general form हो गई अब कुछ बच्चे बोलेंगे यह सर a b c क्या है हमार पास देखो यह x और y क्या हो गई मेरे पास दो variable हो गई two variables हो गई x and y यह चीज तो आपको समझ में आजई यह जो मेरा a है a क्या है मेरा coefficient है किसका कोफिशेंट है x का कोफिशेंट है तो यह जो मेरा B है यह भी value क्या होगी मेरी fix होगी और जो यह मेरा C होता है न यह होती है मेरी constant value constant value अब जितनी भी हमारी linear equation and two variable बनती हैं इसका मतलब मेरे को simple सी भाषा में एक चीज़ समझ में आ रही है क्या चीज़ समझ में आई मुझे मुझे यह चीज़ समझ में आई कि x और y के बीच में कोई न कोई relation जरूर निकलेगा x और y के बीच में क्या है कोई न कोई relation है उस relation की help से हमारी क्या बनती है equations तयार होती है यह चीज आपको बहुत अच्छे से समझ में आनी चाहिए देखो basics अगर अच्छे से बढ़के चलोगे तो आगे chapter में कोई problem नहीं होने वाली है so basics का मतलब यह देखो x variable y variable दोनों के बीच में एक रिष्टा होगा उसी से हमारी equation बन के तयार होगी जैसे मैंने बोला मेरा x ना y से double है मेरा जो x है y से double है अब double कोन है x double है अब इसको बराबर करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा दो multiply करना पड़ेगा y की तरफ तो यह जो मेरी equation तेयार होई इसी को मैं देखो ax plus by plus c की form में लिख सकता हूँ इसको मैं plus 0 तो लिखी सकता हूँ और is equal to मेरा हो गया 0 यह मेरी क्या बन गई linear equation in two variable कहां पे बन गई निकला कहां से x और y के relation से निगल गया ही हमेशा x और y दो variables के relation से ही हमारी linear equation in two variable तयार होगी तो बस इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है सो अब हम इसी जो मैंने अभी तक आपको सिखाया इसके बिहाफ पर हमारा example number 1 है ncrd book का example number 1 उसके अंदर देखो क्या बोला हुआ है write each of the following equation in the form of ax plus by plus c is equal to 0 आपको किस form में लिखनी है equation ax plus by plus c is equal to 0 की form में लिखनी है देखो इसका first part देखो क्या है हमारा को equation क्या दे रखी है 2x plus 3y is equal to 4.37 अब आपको इस form में देनी है equation तो आपको answer क्या हो जाएगा ax, a की जगा 2 है 2x plus by यानिके 3y plus c लेकिन जो मेरी constant value हो क्या है right side में है तो उसको मैं किदार ले जाँगा left hand side में तो मेरा क्या जाएगा minus 4.37 is equal to क्या आगए है 0 तो ये मेरी जो equation आगई है किस form में आगई ax plus by plus c is equal to 0 की form में आगई और ये ही मेरा क्या है answer है अब इसके अंदर आगर आपसे पूछे a की value क्या है a की value होगी मेरी 2 b की value क्या है मेरी 3 और c की value क्या है मेरी minus 4.37 ये मेरे हो गए a b c की value इसी तरीके से देखो इसका second part देखते हैं second part के अंदर क्या दे रखा हमारे को x minus 4 is equal to under root 3y अब under root हो कुछ भी हो मुझे तो फरक नहीं पड़ता मुझे सरफ ax by और c को एक तरफ करना है गटटा so मेरा x इधर आ रहेगा as it is y उदर से इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा minus की term हो जाएगी और minus 4 मेरा is there है is there equal to 0 आ गया so यहां से यह मेरी equation तेयार हुई अब इस equation के अंदर a b c की value बता दूँगा मैं a क्या है मेरा a की value 1 है क्योंकि x का coefficient में हाँ पर क्या है मेरा 1 है जो कुछ नहीं होता महाँ पर क्या होता है 1 होता है 1 क्या भगवान है मैस में जो जित्ता नहीं है लेकिन होता है तो यहां से वाना गया b की value क्या होगी मेरी minus under root 3 आ जाएगी c की value क्या जाएगी minus का 4 आ जाएगी तो यह चीज आपको बहुत अच्छे से समझ में आगी होगी इसी तरीके से अब आप देखो third part देखो इसका third part भी कर लोगा आप easily third part के अंदर क्या दिया आपको 4 is equal to 5x minus 3y अब आपको क्या करना है xy और सारी terms को left and side में लेना है तो इदर ले क्या होगे यह मेरा बनेगा minus 5x यह बन जाएगा मेरा plus का 3y और plus 4 तो है इदर is equal to क्या जाएगा मेरा 0 आ जाएगा 0 आ जाएगा अब आप क्या सकते हो देखो यह जो minus से है अब minus से दोनों तरफ multiply कर दो हम पूरी equation में इदर minus से multiply करेंगे और इदर भे क्या करेंगे 0 into minus 1 हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा अंदर के वाली सारी terms के sign change हो जाते है कभी भी हम ना जो हमारा सबसे पहला variable हो हम कोशिश करते है कि वो negative ना रहे वो positive रहे तो इसको positive बनाने के लिए हमने minus से दोनों तरफ multiply किया है minus 1 से तो match के अंदर हमारा rule होता है कि हम left और right side दोनों के अंदर multiply कर सकते हैं तो वो ही चीज मैंने apply किया है minus से multiply होगा यह 5x बन जाएगा यह मेरा बन जाएगा minus का 3y यह मैंने का minus 4 is equal to मेरा 0 0 से multiply किसी चीज की करोगे तो क्या हैगा 0 यहाँ से मेरे पास यह equation तयार होगी इससे मेरी A, B, C की value निकल जाएगी A क्या होजाएगा मेरा 5 B क्या होजाएगा मेरा minus 3 और C क्या होजाएगा मेरा minus 4 यहाँ से मेरी तीनों values आगई अब देखते हैं इसका हम fourth part देखो fourth part क्या दिया हो आपको fourth part आपको simply 2x is equal to y दिया होगा है 2x is equal to y दिया होगा है अब इसके अंदर क्या करोगे आप देखो आप x और y वाली term को एक साथ रख लो तो 2x इधर क्या जाएगा minus y plus 0 जब constant नहीं है तो is equal to 0 अब यहाँ से देखो a, b, c की value क्या होगी a होगया हमारा 2 b क्या होगया हमारा minus 1 और c होगया हमारा 0 यह हमारा क्या होगया a, b, c की values आगई यह हमारे final answer होगई है आप देखो इसी तरीके से हमें example number 2 देखते है example number 2 के अंदर हमारे को क्या दे रखा है example number 2 के अंदर बोला है write each of the following as an equation in 2 variable आपको first part के अंदर दे रखा है x is equal to आपको दे रखा है हमारा x की value क्या दे रखिया है minus 5 दे रखिया है अब आपको x की value दो minus 5 दे रखिया है तो अब आपको इस equation को किस form में करना है 2 variables की form में तो देखो x के आगे तो 1 है ही तो यानि के मैं इसको 1 x लिख सकता हूँ इसके अंदर 0 y ही नहीं तो मैं कहा लिख सकता हूँ इसको 0 y लिख सकता हूँ और मेरा जो c है इसको मैं कहा लेख साइड में लेऊँगा तो कह देगा मेरा plus 5 is equal to 0 तो ये मेरी क्या form आ गई ax plus by plus c वाली form नहीं आ गई और actually में ये क्या है x is equal to minus 5 ही रहा तो ये मेरा हो गया क्या answer हो गया इस question का ऐसे देखो second part second part के अंदर क्या बोला हुआ है second part के अंदर देखो मेरे को बोला हुआ है y is equal to 2 है मेरे पास y is equal to 2 के लिए क्या है x के आगे क्या coefficient रहा होगा 0 तो मैं क्या लिखूंगा सबसे पहले 0x plus 1y और ये 2 मेरे left hand side में लेगा हूँआ तो minus 2 is equal to क्या जाएगा मेरे पास 0 आजाएगा ये भी तो ये भी मेरे हो गया ऐसे देखो third third के अंदर क्या दे रखा मेरे को 2x is equal to 3 दिया हुआ मेरे को y वाली term 0 तो 2x plus 0y minus 3 is equal to 0 ये मेरे क्या आगया third part का answer आगया इसी तरीके से fourth part देखो मेरा fourth part क्या बोल रहा है मेरा 5y is equal to 2 x वाली term है ये नहीं तो क्या हो जाएगा मेरा 0x plus 5y is equal to क्या जाएगा मेरे पास sorry मैं left hand side में लेऊँगा इसको क्या जाएगा minus 2 is equal to मेरा आगया 0 तो ये भी मेरा क्या आगया ax plus by plus c की form में आ गया और इसके साथ हमारी ये वाले concept हो गए खतम